आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर सुबह के लिए जो प्रभु यीशु मसीह ने, हमारे प्यारे प्रभु ने हम सब भाई बहनों के जीवन में जोड़ी है। आज की सुबह में हम सब मिलकर परमेश्वर के वचन पर मनन करेंगे और उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे और आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। और आज की इस सुंदर सुबह में परमेश्वर का वचन हम सबसे बातचीत करता है। पहला इतिहास उसका तेईस अध्याय और तीस पद से, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है, प्रति भोर और सांझ को यहोवा का धन्यवाद और उसकी स्तुति करने के लिए खड़े रहा करें। आमीन। परमेश्वर का वचन आज हमें उत्साहित करता है। यहाँ पर ये बात लेवियों के लिए कही जा रही है। लेवी जो परमेश्वर की सेवा टहल करने के लिए उसके भवन में खड़े होते और जो कार्यभार लेवियों के ऊपर परमेश्वर ने डाला था उस बारे में यहाँ पर बातचीत हो रही है। परंतु परमेश्वर का वचन यहाँ पर हमें उत्साहित करता है कि प्रतिदिन भोर और शाम यहोवा का धन्यवाद करो। यहाँ पर परमेश्वर के धन्यवाद करने के विषय में और उसकी स्तुति करने के विषय में बातचीत हो रही है। और लेवियों को ये बात कही जा रही है जो कि परमेश्वर की सेवा टहल करते, जो परमेश्वर के पीछे चलते हैं, परमेश्वर की सेवा करने के लिए उनका पूरा जीवन है। और ये बात वचन लेवियों के लिए यहाँ पर कह रहे हैं। परंतु आज की इस सुंदर सुबह में परमेश्वर का वचन हमें उत्साहित करता है कि प्रतिदिन हमें परमेश्वर का क्या करना है, धन्यवाद करना है और उसकी स्तुति करनी है। इस बात को हम देखते हैं कि जब यरीहो जैसी दीवार इजराइलियों के सामने खड़ी थी, वो प्रॉब्लम उनके सामने जब खड़ी थी, तो जब उन्होंने परमेश्वर की स्तुति करना आरंभ किया, परमेश्वर की स्तुति करते हुए और इस बात को कहते हुए कि यहोवा भला है, उसका धन्यवाद करो क्योंकि उसकी करुणा सदा की है, और वो स्तुति करते हुए परमेश्वर का धन्यवाद करते हुए वो उस दीवार के चारों तरफ घूमे और यरीहो की दीवार नींव से हिल गई। हालेलुया। आराधना जब इन्होंने करना शुरू किया, प्रभु को धन्यवाद देना शुरू किया, तो वो प्रॉब्लम उनके जीवन से दूर हो गई। वो यरीहो जैसी दीवार उनके लिए वहां से हट गई। क्योंकि जब हम परमेश्वर की स्तुति करते हैं, जब हम उसका धन्यवाद करते हैं, तो ये काम करना परमेश्वर को बहुत ज़्यादा भाता है। जब उसकी प्रजा, उसके लोग जिसे उन्होंने चुना है, जब वो उसकी स्तुति करते हैं, जब वो उसका धन्यवाद करते हैं, तो परमेश्वर उनके जीवन में बड़े-बड़े आश्चर्य कर्म को करते हैं। तो इस बात को हम देखते हैं पौलुस और सिलास के जीवन में, जब वो बंदी गृह में थे, जब वो प्रॉब्लम में थे, तो जब उन्होंने आधी रात में उन्होंने आराधना करना शुरू किया, प्रभु का धन्यवाद करना शुरू किया, तो बेड़ियां खुल गईं और जेल के फाटक खुल गए और ये आश्चर्य कर्म उनके लिए परमेश्वर ने किया।
ऐसे ही परमेश्वर आपके जीवन में भी कार्य करना चाहते हैं और प्रभु की ये इच्छा है, प्रभु चाहते हैं कि हम प्रतिदिन उसका धन्यवाद करें और प्रतिदिन उसकी आराधना करें। जब हम उसकी आराधना करते हैं, जब हम उसे सराहते हैं, जब उसका आदर करते हैं, जब हम उसके लिए ऊंचे स्वर में गाते हैं, तो प्रभु को ये भाता है। इसलिए आज की सुंदर सुबह में मैं आपको उत्साहित करना चाहती हूँ कि आप परमेश्वर की आराधना करें, आप परमेश्वर के लिए धन्यवाद दें। यदि आपके पास कोई भी धन्यवाद का विषय नहीं है, फिर भी आप इस बात के लिए धन्यवाद दें कि प्रभु तूने मुझे जीवित रखा है, प्रभु धन्यवाद कि तू मुझे हर दिन हर शाम तू मुझे दिखाता है। और आप हर दिन परमेश्वर का अपने जीवन के लिए धन्यवाद करें, अपनी सांसों के लिए धन्यवाद करें, क्योंकि वो सब कुछ हमें परमेश्वर की ओर से मिला है। जब आप अपने जीवन में धन्यवादित होंगे और परमेश्वर की स्तुति करेंगे तो आपके जीवन के बंधन टूट जाएंगे। जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी समस्याएं हैं, जो भी बीमारियां हैं, यदि दुष्ट आत्मा से ग्रसित है, ये सारी प्रॉब्लम्स आपसे दूर हो जाएगी जब आप आराधना करते हैं। और यदि आपके अंदर कोई भी ऐसी बुरी बात पाई जाती है या फिर कोई भी बुरी आदत पाई जाती है या फिर दुष्ट आत्मा आपके जीवन में कार्य कर रहा होता है, तो ऐसे समय में जब आप आराधना करते हैं तो आप उन सारी बातों से छुटकारा पाते हैं, क्योंकि आराधना के द्वारा भी हम छुटकारा पाते हैं। हालेलुया। सो आज के इस सुंदर सुबह में मैं आपको उत्साहित करना चाहती हूँ कि आप आज की सुबह में प्रभु की आराधना करें, उसके लिए गाएं, ऊंचे स्वर में गाएं। और जब आप उसके लिए गाएंगे, जब आप बजाएंगे, जब आप उसे धन्यवाद देंगे, तो प्रभु आपके जीवन में भी आपकी समस्याओं को दूर करेंगे। सो आज की सुंदर सुबह में आपको परमेश्वर इस वचन के द्वारा आशीष दे। आमीन। आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर सुबह में एक गवाही को सुनेंगे और उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे।
सभी को जय मसीह की। मेरा नाम वंदना कुमारी है और मैं बिहार से बोल रही हूँ। मेरी गवाही ये है कि कुछ दिन पहले मेरे पेट में बहुत बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, बहुत ज़्यादा अचानक से दर्द उठा और बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा था। फिर मैंने prayer center में अमृता सिस्टर को prayer रिक्वेस्ट भेजा कि मेरे मेरे पेट के दर्द के लिए प्रेयर कीजिए, और उन्होंने किया और मेरा पेट का दर्द ठीक हो गया। इसके लिए मैं प्रभु को लाख लाख धन्यवाद देती हूँ। अमृता सिस्टर, पीके ब्रदर और उसके पूरी टीम को लाख लाख धन्यवाद देती हूँ। सभी को जय मसीह की। आमीन।
हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर सी गवाही के लिए जिसे सुनकर हम उत्साहित हुए। जैसे आश्चर्य कर्म प्रभु यीशु मसीह ने इनके जीवन में किया है, ऐसे ही आश्चर्य कर्म प्रभु आपके जीवन में भी करना चाहते हैं। आप प्रभु को अपने जीवन में मौका दीजिए आश्चर्य कर्म करने का। सो प्रभु आपको इस गवाही के द्वारा आशीष दे।
आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर सुबह में अपने प्यारे प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें। मैं आपको उत्साहित करना चाहती हूँ कि आप मेरे साथ मिलकर प्रभु यीशु से प्रार्थना कीजिए, ताकि यीशु मसीह वो पवित्र प्रभु आपकी प्रार्थना को सुनकर आपके जीवन में कार्य करे। सो आइए मिलकर प्रार्थना करें। हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं हमारे प्यारे पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर समय के लिए पिता आपका धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, पुत्र परमेश्वर, पवित्र आत्मा परमेश्वर। धन्यवाद करते प्रभु, तेरी स्तुति करते, तेरी महिमा करते प्रभु, तेरी बड़ाई करते परमेश्वर प्रभु। ये सुंदर सा समय प्रभु, ये सुंदर सी सुबह प्रभु यीशु मसीह आपने हम सबके जीवनों में जोड़ी। रात भर में प्रभु मीठी सुकून भरी नींद दी, संभाला प्रभु, सुरक्षित रखा परमेश्वर प्रभु, जीवितों की पृथ्वी पर जीवित रखा, इस बात के लिए धन्यवाद। और इस, इस बोर के प्रकाश में आपने प्रभु हम सबको पिता परमेश्वर प्रभु भला चंगा स्वस्थ रखा, इस बात के लिए तहे दिल से धन्यवाद करते। आज के पूरे दिन भर में परमेश्वर आपकी उपस्थिति को मांगते हैं, आपकी सहायता और मदद को मांगते हैं और चाहते प्रभु आपके कार्य प्रभु हमारे जीवनों में होने पाए पिता परमेश्वर। धन्यवाद करते सच में प्रभु हम घटें प्रभु जी और आप बढ़ें हमारे जीवनों से पिता परमेश्वर, आपके नाम की महिमा हो मेरे पिता। धन्यवाद करते हैं प्रभु यीशु मसीह, आपके नाम की जय जयकार करते हैं, आपके नाम की स्तुति करते हैं, आपके नाम की बड़ाई करते परमेश्वर। और प्रभु धन्यवाद करते हैं विशेषकर परमेश्वर आज के वचन के लिए परमेश्वर पिता, जिसके द्वारा आपने आज की सुंदर सुबह में हमसे बातचीत किया प्रभु। सच में आप अपने लोगों को उत्साहित करते प्रभु अपने वचन के द्वारा। और आज की सुबह में आपका वचन हमें सिखाया कि हर बात के लिए हमें धन्यवादित होना है और प्रभु आपकी स्तुति को हमें निरंतर करना है। हाँ प्रभु, आपके बेटे बेटियों के लिए मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु कि अपने जीवन में वो धन्यवादित होने पाए, अपने जीवन के हर बातों के लिए प्रभु आपके लोग आपको धन्यवाद दे सके। और प्रतिदिन परमेश्वर, प्रति भोर और सांझ को प्रभु यीशु मसीह वो तेरी आराधना और तेरा धन्यवाद दे सके परमेश्वर पिता। हालेलुया। आपको भाता है प्रभु जब आपके लोग परमेश्वर पिता आराधना करते हैं प्रभु, जब पौलुस और सिलास ने आराधना करना शुरू किया तो उनके बंधन टूट गए प्रभु जी। उसी प्रकार प्रभु यदि आज भी आपके लोग किसी बंधन में पाए जाते हैं, यदि दुष्ट आत्मा उनके जीवनों में कार्य कर रहा है, उनके घर घराने में, उनके परिवार में कार्य कर रहा है, तो इसी समय यीशु मसीह के नाम से इनके जीवनों से वो सारे दुष्ट के कार्य, दुष्ट आत्माएं निकल कर चली जाएं यीशु के नाम से। पूर्ण छुटकारे को आज की सुंदर सुबह में हम मांगते हैं परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु आज के दिन में हम चाहते हैं अपने लोगों को अपनी ज्ञान बुद्धि समझ से भरें पिता, अपनी ज्ञान बुद्धि समझ देकर प्रभु दिन भर में वो जो कुछ भी कार्य करे आपकी बुद्धि को इस्तेमाल करें मेरे प्रभु जी। खुदावंद मैं प्रार्थना करती हूँ अच्छा स्वास्थ्य आज के दिन में आप इन्हें दें, इन्हें भला चंगा और स्वस्थ रखें, ताकि स्वस्थ रहकर जो कुछ भी वो करे उसमें तेरी महिमा होने पाए परमेश्वर पिता। प्रार्थना है मेरे परमेश्वर, जब आपके लोगों ने वचन को सुना है और प्रभु ये वचन को सुने हैं तो ये वचन अपने जीवन में भी प्रभु ये इस्तेमाल कर सके मेरे खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ अपनी सुख शांति समृद्धि आशीषें बरकत इनके जीवनों में दे परमेश्वर, इनके घर घराने पर, इनके बच्चों पर प्रभु तू अपनी आशीष को दे प्रभु। इनके काम आज के दिन में सफल कर प्रभु जी, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी हर एक आज की ज़रूरत प्रभु आप इनकी पूरी करें, इन्हें आप कर्ज मुक्त करें परमेश्वर, आप इनके फाइनेंशियल प्रॉब्लम को दूर करें। और प्रभु जो कुछ भी आज इन्होंने कमेंट बॉक्स में अपने प्रार्थना निवेदनों को दिया है, जो भी समस्याएं इन्होंने आपके सामने रखी हैं, जो दुख, जो प्रॉब्लम, जो बीमारियां इन्होंने आपके सामने रखी हैं, यीशु के नाम से उन्हें आप दूर करें और इनकी सहायता करें प्रभु जी। धन्यवाद करते हैं परमेश्वर पिता। मैं विनती करती हूँ, मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु कि सच में प्रभु इस समय आपके लोग जो भी समस्या लेकर आपके पास आज की सुबह में बैठे हैं, वो समस्या का आप समाधान करें, उस समस्या को आप दूर करें पिता। यदि प्रभु इनके शरीर में कोई भी बीमारी, इनके शरीर में कोई भी समस्या है, यीशु मसीह के पवित्र नाम से, उस चंगाई भरे नाम से हम कहते हैं प्रभु इनका शरीर चंगा हो जाए। धन्यवाद करते हैं प्रभु, हर एक रोग नष्ट हो जाए यीशु के नाम से, हर एक बीमारियां दूर हो यीशु मसीह के नाम से, इनकी हड्डियां, इनके मांसपेशियां यीशु मसीह के नाम से चंगी हो जाएं। धन्यवाद करते हैं प्रभु कि आपने अपने लोगों को चंगा किया, आपने अपने लोगों को शिफा दिया। आज की सुंदर सुबह में आपने उन्हें हेल्दी बनाया प्रभु, आपने उन्हें भला चंगा स्वस्थ बनाया प्रभु, इस बात के लिए धन्यवाद करते हैं। उनके सारे रोगों का आपने अंत किया, छोटे बच्चे से लेके बड़े बुजुर्ग तक प्रभु आपने उन्हें हर एक रोग से आज़ाद किया प्रभु, तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। जितने लोग प्रभु लौ लगाकर इस समय तुझसे प्रार्थना कर रहे हैं, हम नहीं जानते उनके जीवन में, उनके हृदयों में, उनके लाइफ में कैसी प्रॉब्लम है और कैसे विचार, कैसी बातें लेकर आपके सामने बैठे हैं, परंतु आप हृदयों को, मन को जानने वाले परमेश्वर प्रभु, इनके मन में, इनके जीवन में आप कार्य करें पिता। हर एक बहन, हर एक भाई जो इस समय लौ लगाकर तुझसे विनती में मांग रहा है प्रभु, उनके मांगने के अनुसार उनके जीवन में करें पिता। धन्यवाद जिन्होंने आपके राज्य में बोया है खुदा, हर्ष और आनंद के साथ में मेरे प्रभु वो बहुत अच्छे से खुशी से अपने जीवन में कटनी काटे और बहुत आयत और बहुत आयत और भरपूरी इनके जीवन, इनके परिवार में और किसी भी भली वस्तु की घटी कमी आपके लोगों को ना होने पाए परमेश्वर। आप आशीषित करें हर एक जन को जो इस समय प्रार्थना सुन रहा है प्रभु, आप उन सब की सहायता करें दुर्घटनाओं से, खतरे, मुसीबतों से और विशेषकर दुष्ट की बुरी योजनाओं से, उसके बुरे विचारों से आप प्रोटेक्ट करें। धन्यवाद करते सारी बातों में आदर, महिमा और जलाल आपको देते हैं। यीशु के नाम से इस विनती को मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।